तो नेक्स्ट जो हमारा आज का काम है स्टार्ट करते हैं एन इंदे इन flor और नलता है एक्छामपल की लिए अगर आप याप लिकालना है शकून यूबारो शीcimento करते हैं सब्सक्राइब करते हैं आपका क्या जाए वेव नंबर आजाएगा है युनिट इसका क्या आएगा मीटर निवर्सी आएगा तो कुछ हो जी सकता वन बाए मीटर और मीटर वर्स हो गया लाइन स्पेक्टर आफ हाइड्रोजन आटम यह इसके बड़ाए फार्मला आपने याद करना है वेव नंबर इस इकल टू यह रेड बर कॉंस्टेंट होता है यह वन बाए न आई माइनस एंफा यह इन्शिल जो शेल है उसका नंबर ह है और यह फाइनल शेल उसका नंबर है है शेल के बाहुंए थोड़ा आपको पताओं मैं मेरे शाइव बिताया और तो क्या है कि बार बार मैं बता रहा हूं आप लोगों को अगर लेक्ट्रोन को अंदर वाली शेल से रह वाली शेल में निकालना है तो आपको नर्जी में स इस और आगलए स्पाइप आप उन्दर करें से रही है बाद सिधी है यह कि आपको करने पड़ेगी लेकिन आकश्छ सक्ता आगे किसी भी भी तो अपने अब जाएगा और नर्जी क्या करेंगा फाहर अट करने पड़े हैं लिए यह 40 तो अपने आप तो यह अपना लाइट हमारे को दिखाई देगी यह था अपना तो हाँ ईनिशल और फाइनल क्या होती है माली यह इसकि एन नाई शालोगी सेक्न हमान लो पया है तो यह शयल नुम्र अब सम्मगे होगे तो यह बात कर लें हम लोग फार्मले की तो यह वह फार्मूला था आपने पास थोड़ा इसको छोटा कर लें यह वेव नमबर है इसको प्रॉपर से नोट करें फ्रिकेंसी को पर बाद डालने यह रैड़ बर्स कॉंस्टेंट है यह इनिशिल जो आपका नमबर उप शहला है रिफाइनल लेक्ट्रों का शहला है और यहां सेंटिमीटर निवर्स यह खास समझिए और बड़ा इंट्रस्टेंट टॉपिक है तो लाइमन स्रीज हमें कब मिलती है जब एन इंशिल स्टेज इलेक्ट्रों की क्या वान और फाइनल क्या कोई भी हो टू थ्री फॉर फाइव हो तो वेव नंबर जो है आपका वो क्या आएगा 109 इंच एन आई आपने वन कर दिया फाइनल को के कर दिया आपने और कि आपका कोई भी उस्तर सेकंड थर्ड फॉर्ट भारवारी कोई भी और एन आई आपकी बार तो यहां पर आपका कंपलीट हो गया यहां तक है अब बा बोल देते हैं जब लेक्ट्राइं किसी बार वाली शेल से आता है तो जो हमें लाइनस मिलती लाइन का मतलब करेंगे फ्रिकेंशन मिलती है या वेव लेंच जो मिलती है उनके क्लेक्षंचन कर बोलते हैं लाहमन सीरिस आगे निकालेंगे आपको पता समझाएगा क्या चल्षिए से बात क्रिर हो जाएगी इन वरिकली इसका है सब्सक्राइब फॉस्ट दूब्धि लिम्टिन वेवनिंबर प्रॉज लांध तो आपने यह आपका फार्व लाए किसका फॉर्ब्र नंबर का लैम के लिए कियो याँ पोन नायाता है तन में फनी अपने का टू कर सब्सक्राइब कर दिया और जिसको उल्टा कर दिया लेगे यह नीची लेगे इसके बाद क्या किया है ध्यान से देखें आप लोग इसको लेंडा हम फाइंड कर रहे हैं तो अधर लाइन अच्छा तो इसको हमने शोलब किया इसका अंसर कहां लिखा हमने नेक्स्ट हां उदर है उदर सीख़ें ओके मिन्ट यह चीज़ हम आगे लेकर जाएंगे यह वादी भी है यह वादा हुई हम लेंडा निकार रहे हैं इसमें लेंडा में कर दें संटीबीटर में इंवर्स था ओवर उपर चला गया अब क्या किया सेटिबीटर को 10 की माइस्टु कर दिया मेड़ें मीटर कर दिया उसके बाद क्या है यह नीची वैसे का वैसे पड़ा है मैनस एट लगा लिए लगा सकते हैं अश्गे माइनस ही क्यों लुडाया हमने 10-10 बनाना तो मैंस टू पहले था संटीमीटर वाला और में सेट लगा दिया ताकि टाकि 10-10 बन जाए और प्लसर लिए तो टैन्री फोलिए वाला यह त्याम ने रिख दिया हमने इचे सेम पड़ाय और यह दोनों लगिए होगे 10-10 मीटर होगे तो अब इसको डिवाइड कर लो आप यह आपको 1215 में देगा और टैन रेस्ट वाइस टैन मीटर जो आपका एंगेस्टम होता है पहले आपको बदा चुके हैं तो यह आप बारा सो पंदरा केस्टम वेवलेंट था गया अब इस बात को समझ लेते हैं प्रोड़ा अगर इलेक्टरॉन था दूसरी शेल से पहली चल में आता है हाइद्गरि फैली शावण है यह वाली क्या दूसरी चल आए तो जब यहां से इसे जम्प करकि आए गा दूसरी से में आईगा तो तो यह 1215 वाली वेवलेंट वाली रेडिशन छोड़े गया यह ऐसे कर वह बोल सकते तवरा से सुनिये जब एक्ट्रोन से फस्ट चल्में आएगा तो जो वेवलेंट छोड़ेगा जरे चोड़ेगा उसका वेवलेंट यह वाला होगा अब इस वाली शेल में ऐसे भी कह सकते आँ एक्ट्रोन करता है वेवलेंट चाहिए नेक्ट्रोन तो फाइंट करना यहां प्राइक तो आपने एन फाइन्टि कर दोगे तो आपने यहistic जब के थी करोगे तो आपको सेकंड यह वाली मिलेगी समझे आप आपका वह नहीं रहेगा लेकिन जो एन अफ आपका थी कर देना अपने पहले से फर्स्ट में आएगा तो आपको यह मिलेगा अब यह का मिलेगा आपको जब आप क्या करोगे एंडवन तो आपने वह नहीं रखना है जाए इंशल आपने के को आपने क्या करता है पहले थ्री आप फोर कर देना है फोर्ट शेल से अब फॉर्स चाहल में आएगा तो आपको यह वेवलेंट वाल मिलेगी यह यह लाइन मिलेगी या बोल दो इस वाली वह रेडियेशन छो हो इंफिटी में बहुत दूर हो वहां से फस्ट शेल में आता है तो रेडियेशन छोड़ कि आता है कितनी छोड़ के आता है इसका वेवलेट जो होगा 911 एंगेस्ट होगा तो यह आपका लाइमन से था कम्प्लीट अब आ गया बामर से बामर से वैसे का वैसे है इसको संद लेजी है आप लोग बामर में कैया अप यहां पर टू कर दोगे इसमें वेव नमर वह यहापका कि आपका क्या होगा 345 यानि लेक्ट्रॉन किसी भारवाली से चैठ्ट में आएगा चाहिए फॉर से से साइक्ड में आएगा तो या आप उल्टा ही बोल सकते इसमें भी सैक इसको क्या चाहिए यह फटोन चाहिए यह नंबर हो गया इसको कर लिया अब हम इसको समझते हैं और यह विजिवल में लाई करता है यहां लिखाओ को आपने पढ़ लेना है विजिवल में इसका आपने वेवलंद फाइन करनी है वैस्ट मेरे खाल से छोड़ा है आप लोगो से जम्प करके सेट में जाएगा विजिवलंद फाइशन चोड़ेगा अगर फिफ्ट से सेट में जाएगा तो यह फोर थ्री फोर बन अस्ट वाली डिजिवल्ट इसन चोड़ेगा अब कुछ बाद आते कि क्या लिखा हुए वेवलेंट और रेडियेशन और अब्जॉर्बट्स भी करेंगा ब्जॉर्बी कर सकता है दूरिंग ट्राजिशन में स्टेट चेनज करेंगा लेक्ट्रों बावमर सीज में जब वह लेक्ट्रों ट्राजिशन करेंगा तो यह वेवलेंगी यह सोलो खुद करके देखिए इसे बोल दो थार्ड से भार जाएगा और अब्सोर्ब करके जाएगा फॉर फिफ फिफ चोड़ कर आएगा जैसे अमर्जी साब आज को समझी है अपने उसको जिस वही आपका साइटिमेट्र इनमर्स है यह आपका रेड़ इन के अब हाँ एक पिछली वेडियो में बात जाएगी थी हमारी करने वाली सारी बोबतार नहीं आपको बूले गया यह जो सभी वेडियों थैं कि विजिबल में लाई कर रही है ना विजिबल बेटा यह भी विजिबल में मानोंगे आप इसको हम फोर सब्से लेके चले एक्टिल में थर्टी सिक्स थर्टी सेवन के आ लाइब करेंगी इंफराइट के अदर लाइए करेंगी आपने इस खुद ने सोलो करना जो बच्छे नहीं आरे ना वो सोलो करके देंके जो वेवलंट था वो पचात्र शोंग स्ट्रम से क्या आएगी ज्यादा आएगी जो लो कर यह एक वार के फोर लेकर इस फार्मूले तो यह पूरी हो गई है